East India company के बाद 1616 ईस्वी में Danish कंपनी का भारत आगमन हुआ। इसकी पहली फैक्ट्री तंजौर के त्रावणकोर में 1620 ईस्वी में स्थापित हुई। इसके बाद बंगाल के श्री रामपुर या सीरापुर में सोलह ईस्वी में इनकी फैक्ट्री स्थापित हुई। यही सीरापुर Danish कंपनी की गतिविधियों का प्रमुख केंद्र था। Danish भारत में अब आर्थिक स्थिति सुदृढ़ नहीं कर पाए और अंततः अपनी भारतीय बस्तियों को अंग्रेजों को 1845 ईस्वी में इन्होंने बेच दिया। इन्होंने व्यापार की तुलना में धर्म प्रचार संबंधी कार्यों में अधिक ध्यान दिया। यही इनकी असफलता का कारण बना। तमिलनाडु स्थित ट्रोंकेबार वर्तमान Tharangambadi 1620 से 1845 तक Danish बस्ती हुआ करता था। ट्रंकेबार जो कि तमिल शब्द तरंगनबाड़ी से बना है, जिसका अर्थ होता है एक स्थान जहां तरंगे गाती है। ये स्थान 1845 में श्री रामपुर वर्तमान में पश्चिम बंगाल में स्थित है और कुछ अन्य स्थानों के साथ अंग्रेजों को बेच दिया गया। निकोबार द्वीप भी पहले Danish लोगों द्वारा ही बसाया गया था, जो कि सोलह में अंग्रेजों को बेच दिया गया। आजादी के बाद सन उन्नीस सौ सत्तावन में निवर्तमान प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा Denmark यात्रा करके भारत और Denmark के बीच दोस्ती की नींव डाली, जो अभी भी कायम है। तो ये थी कहानी Danish के भारत आगमन की। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।